जब जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के चुनाव हुए थे तो तमाम जम्मू की जनता यानी कि 75 के 75 वार्ड के लोगों ने ये सोचा था कि अब हमारे बारे में भी कोई सोचेगा, जम्मू की भी तरक्की होगी। खैर, कुछ समय ऐसा आया कि पार्षदों ने यहाँ तक कह दिया कि उनके पास पैसा नहीं है, तो जनता कहने लगी कि भाई साहब, तब झूठे वादे, वो तमाम वादे जो आपने किए थे क्यों किए जब आपके पास पैसा ही नहीं था। लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ता गया, पैसा आता गया, काम होता गया। आज के टाइम पर अगर मैं बात करूं तो इंदौर जो है वो नंबर वन पर है और जम्मू की अगर मैं बात करूं तो पहले 300 के पार था और अब 200 में आ चुका है। आज इसी सब पर चर्चा करेंगे। चर्चा करने के लिए इस समय मेरे साथ बलदेव सिंह बलोरिया हैं, health and sanitisation Jammu municipal corporation के चेयरमैन हैं। बलदेव जी, लंबी छलांग लगाई है क्योंकि 300 कुछ के नंबर पे था, अब 200 में शामिल हुआ है। आने वाले समय में क्या ऐसा हो सकता है कि इंदौर दूसरे नंबर पे चले जाए और जम्मू पहले पे आ जाए?
मैं कहता हूं कि जो आप कह रहे हो कि लंबी छलांग लगाई है, लेकिन मुझे लगता है कि हमारी छलांग अब भी छोटी थी। हम इससे लंबी छलांग लगाना चाहते थे, जैसे कहते हैं दिल मांगे मोर, तो हम तो नंबर वन पे आना चाहते हैं। तो लेकिन कुछ कठिनाइयाँ भी है, ये बात नहीं हमारे काम में कोई कमी है। जैसे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के प्रोजेक्ट हैं वो जम्मू में नहीं लगे थे, उसके नंबर होते हैं। अब कई लोग पूछते हैं कि श्रीनगर आ गया, जम्मू क्यों नहीं है, कम पे आया। तो दस लाख से ऊपर वाली आबादी के सिटी जो होते हैं शहर, उनकी रैंकिंग अलग होती है। दस लाख से कम वाले होते हैं उनकी सिटी की रैंकिंग अलग होती है, पाँच लाख से नीचे वालों की अलग होती है रैंकिंग। उस ढंग से हमने काफ़ी आगे गए हैं। लेकिन जिस ढंग से अभी हमने इस काम को आगे लिया है, और आप घूमेंगे शहर में, आप आपको जो दो हज़ार अठारह से पहले हर गली के आगे कचरे का ढेर दिखता था, जो आपको हर गली के बाहर बाहर के जैसे एंट्री में जो था कूड़े कूड़े करकट के ढेर आपका स्वागत करते थे, उस चीज़ को हमने बहुत आगे तक लिया है। अब दो हज़ार अठारह के बाद हमने अब देखा आपने, अभी हमने जो ऑटो लगाए हैं, घर घर से कचरा उठा रहे हैं, इसके ऊपर हमने बहुत सारी ध्यान दिया है। हमारा जो प्लान है, हमने पूरी प्लानिंग की है, मेयर, डिप्टी मेयर, हमारी कमिश्नर और पूरे स्टाफ के साथ हेल्थ एंड सैनिटेशन का, कि हमारा जो हम जो काम कर रहे हैं वो इस ढंग से कर रहे हैं कि जम्मू चाहते तो हम नंबर वन हैं, बट टॉप टेन में हमारा जम्मू आए, ये हमारा पूरा प्रयास है।
लेकिन बलदेव जी, एक बात तो आपको भी माननी होगी कि अगर श्रीनगर की हम बात करें तो श्रीनगर जम्मू से अभी भी बहुत ज़्यादा आगे है। वहाँ पर अगर कोई भी मशीनरी आती तो पहले सीधा उधर चली जाती है। यहाँ पर क्यों दूसरे नंबर पर? क्यों ऐसा क्या है श्रीनगर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में जो हमारी जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में नहीं है?
ऐसा कुछ नहीं है। एक आपने माइंड सेट बनाया कि जो चीज़ आती है वो श्रीनगर चल जाती है, जहाँ नहीं आती, ऐसा नहीं है। एज़ पर रिक्वायरमेंट है। देखो मैं बताऊँ कि जितने आपके पास पैसे होंगे, जितना आपका रेवेन्यू होगा, उतनी आपकी परचेज होगी। कारपोरेशन है, इसको सेल्फ डिपेंड बनाना है। कारपोरेशन का मतलब है कि रेवेन्यू जनरेट करो और रिसोर्सेज बढ़ाओ। उसके लिए जहाँ बहुत कुछ करने वाला था, सबसे बड़ी मैं आपको बताऊं कि सबसे बड़ी हमारी बदकिस्मती रही कि जम्मू कश्मीर में बाकी प्रदेशों में पंद्रह पंद्रह बार लोकल बॉडीज़ के चुनाव हो गए, जम्मू में सिर्फ चार बार हुए। हमारे पास मैन एंड मशीनरी की कमी है, कोई डाउट नहीं, लेकिन ये जहाँ है वहाँ भी होगी, कश्मीर में भी होगी। लेकिन आज हमने इसमें बड़ा सुधार किया है। आज हम जो हमारा दस लाख रुपया, मेरी जो सेक्शन है हेल्थ एंड सैनिटरी सेक्शन, मेरा दस लाख रुपया जो था वो महीने का मेरा रेवेन्यू था, आज मेरा दो करोड़ के करीब करीब है। उसी को देखते हुए यही कारण है कि लोगों ने सहयोग किया, लोगों ने हमें यूज़र चार्जेस दिए। आज हम डेढ़ सौ ऑटो लगा रहे हैं। अभी हम आपके ध्यान में लाएँ तो अभी हम छब्बीस वार्डों को आउटसोर्स कर रहे हैं, उसमें मैन मशीनरी हर चीज़ आएगी। जो हमारा प्लान है, मैं अब डिटेल में कितना बताऊं, लेकिन मैं आपको विश्वास लाता हूं कि हमारा शहर जो है, जम्मू शहर के लोगों के साथ और हमारे सफाई कर्मचारी से लेके अधिकारियों तक की मेहनत से हमारा शहर टॉप टेन में डेफिनेट आएगा।
बलदेव जी, नो डाउट, नो, इसमें कोई शक नहीं है कि जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन जो है वो अच्छा काम कर रहा है। अगर हम कोरोना की बात करें, जैसे ही कोरोना जो है पूरे विश्व में आया, हमारे जम्मू में भी इसने दस्तक दी, तो यहाँ पर एक चीज़ देखने को मिली। अगर मैं कश्मीर के मेयर की बात करूं तो उन्होंने तरह-तरह की वीडियोस जो है अपने शहर की, चाहे वो ड्रोन का इस्तेमाल किया उन्होंने, चाहे अपने, अ, अपने कर्मचारियों का इस्तेमाल किया, और इतना एक खूबसूरत सा एक वीडियोग्राफी करके पूरी अपने श्रीनगर की आवाम को मैसेज देने की कोशिश की, लेकिन वो चीज़ हमें यहाँ पर नहीं दिखी। इसलिए तो मैं कहता हूँ कि ऐसा क्या है वहाँ पर जो यहाँ पर नहीं है?
नहीं नहीं,
क्या कॉन्सेप्ट नहीं आया? देख के ही अगर कर लेते।
मुझे खैर पता नहीं आपने बताया कि कौन सी उन्होंने वीडियो भेजी है, लेकिन हमारा भी जो वेबसाइट है उसमें जाके देखो, हमने भी काफ़ी कुछ किया है, लेकिन काफ़ी कुछ करने को बाकी है। लेकिन शहर की जो जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन जो है वो कश्मीर कॉरपोरेशन से मैनी टाइम बेटर है। कश्मीर में जो कारपोरेशन है वहाँ पे तो उनके दो साल तो मेयर बनाने में और उतारने में, डिप्टी मेयर बनाने में उतारने में, उसी में निकल गए, आज तक स्टेबल नहीं हुई। लेकिन जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन टोटल पहले दिन से ही अपने काम पे लगी हुई है। काम करने का तरीका अपना है, आपका अपना है, मेरा अपना है, इसका अपना है। उसमें कुछ हो सकता है आपको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि ये काम जम्मू वालों ने अच्छा किया, उन्होंने नहीं किया, ये कश्मीर वालों ने अच्छा किया, हमने किया, वो हो सकता है, मैं मानता हूँ बात आपकी। लेकिन हमारी corporation as compare to Srinagar corporation से हमारे कारपोरेटर, हमारा ग्रुप एकजुटता से काम कर रहा है।
लेकिन बलदेव जी, अ, मैं ये जानना चाहूँगा कि अभी भी, अभी भी अगर मैं बात करूं, अगर हम वार्ड में जाते तो अभी भी लोग जो हैं वो गलियों और नालियों तक ही सीमित हैं। ये गलियों नालियों से कब हम ऊपर उठेंगे? कब वो दिन आएगा जब हर एक वार्ड का शख्स ये कहेगा नहीं, अब हमारी गलियां और नालियां सही हैं, अब कुछ और भी बात कीजिए?
बिल्कुल, आपने बड़ी मेरे मन की बात कही। मैं सोचता हूँ, बड़ी बार सोचता हूँ, मैं मैं लोगों में निकलता हूँ, मैं सुबह से लेकर शाम तक लोगों में रहता हूँ।
मुझे बड़ी हैरानगी होती है जब मैं किसी मोहल्ले में जाता हूँ, चाहे वो कोई फोर्थ क्लास नौकरी करता है, चाहे वो डॉक्टर है, चाहे वो इंजीनियर है, चाहे वो आईएएस अफसर है, मैं उससे सब मिलता हूँ तो मुझे क्या कहता है, हमारी गली बना दो जी, हमारी सफाई अच्छी होनी चाहिए जी, हमारा रोड अच्छा नहीं है इसको कर दो, हमारा ये कर दो वो कर दो। वो कभी किसी व्यक्ति ने ये नहीं कहा कि हम देश निर्माण कैसे करेंगे, जम्मू को आगे कैसे ले जाएंगे। इसका कारण है, इसका कारण है सत्तर साल सरकार रही, उस सरकार ने लोगों का माइंडसेट जो था वो नाली गली बिजली पानी में ही रखा। सही मायने में जो नाली गली बिजली पानी जो है ये सरकारों ने लोगों को देना ही होता है, ये लोगों का फंडामेंटल राइट है। लोगों की सोच इससे आगे से शुरू होनी चाहिए, लेकिन वो सोच जो है अब आएगी। अब देखो मैं बताता हूँ आपको बात, अब हम हेल्थ इंश्योरेंस की बात कर रहे हैं। अब मोदी जी के राज में हम और नई नई चीज़ों को देश को आगे ले जाने की बात कर रहे हैं, हम आत्मनिर्भर बनने की बात कर रहे हैं। ये काम करना है लोगों ने, सोसाइटी ने।
बलदेव जी, देश आगे जाएगा ही कैसे जब अगर मान लीजिए मेरे मोहल्ले की गली और नाली बनी ही नहीं है, वो सही से काम ही नहीं कर रही है, तो देश आगे कैसे जाएगा?
आप इंतजार, आप
वो तो वो व्यक्ति तो बोलेगा ही ना कि देश की देश को तो आगे लेके बाद में जाएंगे, पहले हमारी गली और नाली तो बना दीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं वही कह रहा हूँ। देखो लोगों का माइंडसेट डेवलप ही नहीं हो पाता। मैं वही तो आपको कह रहा हूँ। जब मेरे जब मैं घर के इंटर करूँगा, मेरी गली के बाहर गंदगी पड़ी होगी तो मेरा ध्यान गंदगी पे जाएगा। जब मैं अपने रोड पे निकलूँगा तो मेरी गली के जो रोड है उसमें खड्डे पड़े होंगे तो गाड़ी को जंप लगेंगे तो मेरा ध्यान रोड पे जाएगा। जब मैं देखूंगा मेरी नाली जो है वो टूटी हुई है तो मेरा ध्यान वहाँ जाएगा। मेरी लाइट सम, समय की नहीं आती, जब मेरी लाइट बंद होती है तो लाइट समय की नहीं आती तो फिर मेरा ध्यान लाइट पे जाएगा। एक आदमी जिसका दिमाग जो है वो देश निर्माण में, देश को आगे ले जाने में लगना था, उसका दिमाग नाली गली बिजली पानी में घुसा रहता है, जो कि सरकार का काम है। इसके लिए सरकार दोषी है।
सरकार के साथ साथ वो पार्षद भी तो दोषी हुए ना फिर।
नहीं, मेरी बात सुनो, ये चीज़ें एक दिन में नहीं बनती। ये जो हमारे से पीछे देश आज़ाद हुए, बाद में हुए, वो कहाँ की कहाँ पहुँच गए। जब हम आज़ाद हुए तो हमारा भी एक रुपया था, डॉलर, एक डॉलर की कीमत भी एक रुपया थी, हमारे रुपये की कीमत भी एक रुपया थी।
एक डॉलर के बराबर बराबर।
लेकिन सत्तर सालों में डॉलर जो था सत्तर रुपये का चला गया और हमारा रुपया वहीं खड़ा रहा। तो पीछे की सरकारों को मैं राजनीति नहीं करना चाहता, लेकिन जहाँ तक डेवलप होनी चाहिए थी वो नहीं हुए। अब एक दौर चल पड़ा है,
मतलब फिर इसको ये कहा जाए कि जिस तरह डोगरी में कहते हैं कि पिछुआ उंदी आई, जैसे पीछे से होता आ रहा है तो आगे भी ऐसे ही चलता रहे।
हाँ, अब चेंज होने लगा है। वो था आगे आगे डोगरी की बात कह रहा तो मैं भी कहता हूँ कि इस तरह आखदे न कि आगे आगे दौड़ ते पीछे त्रट्टी चोड़। समय तो आगे निकल गया लेकिन पीछे कुछ प्लानिंग से हुआ नहीं। आज मैं आपको दावे से कहता हूँ कि जिस तरह नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में सरकार काम कर रही है, जो कि प्लानिंग है, जिस तरह लोग साथ दे रहे हैं, डीडीसी इलेक्शन में देखा, आने वाले समय में इसको आने वाले 2024 तक के बाद लोगों का जो बिजली, 24 घंटे बिजली, कल मंत्री जी आए थे, जैसे जम्मू में हमारे पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए के जो प्रोजेक्ट हैं उनकी की बिजली, पानी, 24 घंटे पानी की बात हो रही है, 24 घंटे बिजली की बात हो रही है, सड़कों की बात हो रही है, शहर को सुंदर बनाने की बात हो रही है। अब लोग 2024 तक आपको बहुत चीज़ें दिखेंगी, इसके आगे की सोचेंगे, नाली गली बिजली पानी का मुद्दा खत्म हो जाएगा।
अच्छा, मेरा एक आखिरी सवाल है, मेरा एक आखिरी सवाल है कि हर वार्ड में डिस्पेंसरी की बात भी आई थी सामने, क्या वो डिस्पेंसरीज बनने वाली हैं? क्या उन पर सोच रहा है जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन? क्योंकि देखिए हर एक शख्स जो है वो मेडिकल कॉलेज तो पहुंच नहीं सकता, हो सकता है कि उसको ट्रीटमेंट की उसी समय ज़रूरत है, मेडिकल कॉलेज पहुंचते पहुंचते उसकी मृत्यु हो जाए। तो डिस्पेंसरी जो है वो एक अहम रोल निभा सकता है हर वार्ड में, तो ये कहाँ तक इसका काम पहुंचा है?
बिल्कुल, अब मैं आपको मुबारक भी देना चाहता हूँ और आपके Early Post के माध्यम से मैं गवर्नर साहब का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि जिस सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के लिए हमने लंबी लड़ाई लड़ी है, वो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट अब लागू हो रहा है, हो गया।
हम्म, हम्म,
कुछ चीज़ें जो हेल्थ डिपार्टमेंट है, जो प्राइमरी हेल्थ सेंटर जो हैं, जो कॉरपोरेशन के पास आ गए। मैं भी हेल्थ सेंटर का चेयरमैन हूँ, ये मेरे अंडर ही हैं।
हम्म, हम्म।
हम एक बड़ा प्रपोजल बना रहे हैं और गवर्नर साहब को दे रहे हैं, भेज रहे हैं कि हर वार्ड में एक हेल्थ सेंटर हो। जो हैं छोटे मोटे वो चलते नहीं है सही ढंग से, उसकी भी मॉनिटरिंग कैसे हो। अभी पंद्रह बीस दिन ही हमारे पास आए हुए हुए हैं, अभी पूरी तरह हैंड ओवर नहीं हुआ, हो जाएंगे, हम आने वाले हैं।
अभी तो बहुत सारे डिपार्टमेंट आने बाकी हैं।
एक कारपोरेशन आपको ना एक डिफरेंट कारपोरेशन दिखेगी।
लेकिन बलदेव जी देखिए, रिस्पॉन्सिबिलिटीज दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही हैं और प्रेशर भी होगा अब।
काम करना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा, दिन रात काम करना पड़ेगा। मैं कहना चाहता हूँ बाकी कारपोरेटर पार्षद भी हैं, मैं उनसे बात करता हूँ कि अब, अब आपको पार्ट टाइम, पार्ट टाइम की राजनीति नहीं कर सकते। अब लोग पढ़े लिखे हैं, लोग, लोगों को रिजल्ट चाहिए, लोगों को काम चाहिए, जो काम करेगा वही सर्वाइव करेगा। आपको 24 घंटे में 18 घंटे 20 घंटे काम करना पड़ेगा, तभी आपको लोग एक्सेप्ट करेंगे। अगर बोलोगे मैं अपनी दुकान भी चला लेता हूँ, बिजनेस भी चला लेता हूँ, 2 घंटे की लीडर भी कर लेता हूँ और लोगों की जवाबदेही जो है उसको पूरी नहीं करता, वो नहीं चलेगी, नहीं चलेगी आने वाले समय में।
चलिए, तो अब पार्ट टाइम की राजनीति नहीं चलेगी, फुल टाइम आपको वर्क करना होगा, यानी कि काम करना होगा। और अभी बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट जो है वो जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के पास आने वाले हैं और उम्मीद करते हैं कि जो ये डिस्पेंसरी वाली बात कही है, क्योंकि हाउस मीटिंग में भी कहा था कि हर वार्ड में डिस्पेंसरी होनी चाहिए, इस डिस्पेंसरी पे जल्द से जल्द काम शुरू हो। और सबसे अहम और ज़रूरी बात, आखिर कब तक हर शख्स ये कहता रहेगा कि हमारी गली और नाली अभी तक नहीं बनी? तो पार्षदों से निवेदन है कि वो गली और नाली अच्छे से बनाएं ताकि आने वाले समय में कोई भी व्यक्ति जो है वो गली और नाली की बात ना करे, बल्कि आपको कोई अच्छा सा सुझाव दे कि उनके वार्ड में ये चीज़ बननी चाहिए। आप लोग देखते रहिए Early Post, कैमरामैन गगन के साथ देव ठाकुर, जम्मू।